हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Rathore electric work centre में। आज हम इस कॉपर कूलर मोटर वाइंडिंग, जिसकी स्टेटर कोर लेंथ है 1 इंच का भाग 2 बनाने जा रहे हैं। जिन दोस्तों ने हमारा भाग 1 नहीं देखा है वह पहले भाग 1 ज़रूर देखें। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका डाटा देख लेते हैं। इसकी 1 inch copper cooler motor data coil 8 slot 24 gauge 30 होता है, टर्न 95 होते हैं, जिसको कि हम बदल कर 90 कर देते हैं। लंबाई इसकी 36 से 37 इंच रखते हैं। पिच 1 से 4 में 2 बार, 1 से 6 में 3 बार रखते हैं। उसी प्रकार स्टार्टिंग कॉइल को गेज 32, टर्न 110, लंबाई 31 इंच, पिच 1 से 4 में 1 बार और 1 से 6 में 3 बार रखते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसका कनेक्शन डायग्राम देख लेते हैं। यह हमारी रनिंग कॉइल है, जिसमें हम माइनस में माइनस को जोड़ते हैं, प्लस में प्लस को जोड़ते हैं और माइनस में माइनस जोड़कर प्लस वायर कैपेसिटर के लिए बाहर निकाल देते हैं। उसी प्रकार स्टार्टिंग कॉइल में माइनस में माइनस जोड़ते हैं, प्लस में प्लस जोड़ते हैं और माइनस में माइनस जोड़कर प्लस वायर बाहर निकाल देते हैं, जो कि कैपेसिटर में जाता है। और जिस वायर से हम कनेक्शन शुरू करते हैं उन रनिंग और स्टार्टिंग कॉइल के दोनों प्लस वायर को आपस में जोड़ लेते हैं। इसके बाद कैपेसिटर में रनिंग कॉइल का जो वायर आता है वह हमारा एसी के लिए सप्लाई हो जाता है। तो चलिए अब हम कॉइल बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम रनिंग कॉइल बनाएंगे, जिसमें कि 30 नंबर वायर से हम 90 राउंड लगाते हैं। तो इस प्रकार हम कॉइल को बनाना शुरू करते हैं। तो हमने पहली कॉइल बना ली है। इसके बाद यह हमने चारों कॉइलें विथ कनेक्शन की बनाई है, जो कि बाद में हमें कनेक्शन करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप चाहें तो कॉइलें अलग अलग भी बना सकते हैं। तो चलिए अब हम इस स्टेटर में कॉइल को डालेंगे।
देखिए दोस्तों, इस प्रकार हम कॉइल को स्टेटर में डालते हैं, जिसमें कि हमारी पिच रहती है 1 से 4 में 2 बार और 1 से 6 में 3 बार। तो स्लॉट में हम कॉइल को डाल लेते हैं। इसके बाद 2 स्लॉट को छोड़कर तीसरी स्लॉट में हम कॉइल को ऐड करते हैं। इस प्रकार कॉइल को बड़ी ही सावधानी से स्टेटर में ऐड करना चाहिए। तो अब हम इस छोर को घुमाकर फिर हम 1 से 4 में 2 बार जैसे दिखाया गया है उसी प्रकार कॉइल को डालते हैं। इस प्रकार देखिए दोस्तों, बड़ी ही आसानी से कॉइल स्लॉट में चली जाती है। अब हम इसके ऊपर स्लॉट पेपर लगा देते हैं। अब हम दूसरी ओर भी कॉइल को बिठा देते हैं। इस प्रकार आसानी से कॉइल स्लॉट में चली जाती है। अब हम कॉइल को 1 से 6 में 3 बार बिठा लेंगे। इस प्रकार हम उसी छोर को घुमाकर इस प्रकार खाली स्लॉट में कॉइल को डालते हैं और इस प्रकार हम दूसरी ओर भी खाली स्लॉट में कॉइल को बिठालते हैं, जिसकी की पिच है 1 से 6। तो यह हमारा दूसरा राउंड है। बड़ी ही आसानी से कॉइल स्लॉट में चली जाती है क्योंकि स्लॉट में काफ़ी जगह रहती है। अब थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है क्योंकि यह हमारा तीसरा राउंड है। तो इस प्रकार हम कॉइल को मोड़कर कॉइल को स्लॉट के बीच में डालते हैं और इसके ऊपर स्लॉट पेपर को लगा देते हैं।
ज़्यादा इसमें परेशानी नहीं आती है। यह देखिए दोस्तों, हमारी 1 से 6 में भी कॉइल आसानी से ऐड हो जाती है। इसी प्रकार अब हम अगली कॉइल को ऐड करते हैं। यह देखिए दोस्तों, केवल कॉइल को बैठाते समय यह ध्यान रखना पड़ता है कि हमारा कनेक्शन माइनस का माइनस में हो, तो उसके लिए एक छोटी सी ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। हमें ध्यान रखना पड़ता है कि पहली कॉइल को हम सीधा बैठाते हैं और दूसरी कॉइल को हम उल्टा डालते हैं, तो हमारे कनेक्शन आसानी से माइनस में माइनस, प्लस में प्लस और माइनस में माइनस हो जाते हैं और पहली कॉइल का प्लस बाहर निकल आता है और आखिरी कॉइल का भी प्लस बाहर निकल आता है। यह देखिए दोस्तों, हमारी दूसरी कॉइल स्टेटर में ऐड होने लगी है। वीडियो को मैंने स्पीड मोड में रखा है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना रहे। कॉइल को बिठाते समय उसको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ता है ताकि वायर हमारा इधर उधर ना जाए। इस प्रकार हम दूसरी कॉइल को ऐड कर लेते हैं। यह हमारा 1 से 6 में आखिरी राउंड है, जिसको कि हम इस प्रकार स्टेटर में ऐड कर लेते हैं। आखिरी में कॉइल जब बड़ा हो जाता है तो हम उसको आधा आधा वायर लेकर आसानी से स्लॉट में डाल लेते हैं इस प्रकार।
अब हम अगली कॉइल को इसमें ऐड करेंगे। तो जैसा कि पहले हमने सीधी कॉइल को बैठाला है, उसके बाद हमने उल्टा कॉइल को बिठाया है। अब हम फिर इसको सीधी कॉइल को बिठा लेंगे, इससे हमारे कनेक्शन सही आ जाएंगे। इस प्रकार देखिए दोस्तों, यदि आपको समझ में नहीं आता है तो वीडियो को आप बार बार देखिए तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा कि उल्टा और सीधा कॉइल को कैसे बिठालते हैं। तो यह देखिए दोस्तों, 1 से 4 में हमारा दूसरा राउंड लग गया है। इनके ऊपर हम स्लॉट पेपर को लगा लेते हैं। स्लॉट पेपर बड़े ही ध्यान से लगाया जाता है ताकि कोई वायर हमारा छूट ना जाए और स्टेटर को टच ना करे, नहीं तो पूरी कूलर मोटर में करंट आ सकता है। यह देखिए दोस्तों, हमारी तीसरी कॉइल इसमें ऐड हो गई है। इसी प्रकार हम चौथी कॉइल को भी इसमें ऐड कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम चौथी कॉइल को ऐड करते हैं। तो उल्टी अब हम इस कॉइल को ऐड करते हैं। इस प्रकार हम कॉइल को उल्टा उठाते हैं और कूलर स्टेटर में ऐड करते हैं। इस प्रकार हम कॉइल को स्टेटर के अंदर डालते हैं और 1 से 4 में 2 बार कॉइल को ऐड करते हैं। यह वायर 30 नंबर गेज का है जो कि कॉपर का है। इस प्रकार हम 1 से 4 में 2 बार कॉइल को बिठा लेते हैं।
अब हम 1 से 6 में 3 बार कॉइल को इसमें बैठा लेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमने चारों कॉइल स्टेटर में ऐड कर ली हैं। इसका अगला वीडियो जल्द ही आएगा। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को।